भारत के जिगरी मित्र दोस्त रूस ने दिया भारत को धोखा, दोस्ती मान रहा था भारत, उसी ने दोस्त के साथ किया बड़ा बुरा सलूक। तो दोस्तों, आप सभी जानते ही होंगे कि भारत के वैज्ञानिक दिन रात इसी मेहनत में लगा हुआ है ताकि भारत को आगे चलकर रक्षक क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाया जा सके और भारत को किसी भी अन्य देश के ऊपर निर्भर न रहना पड़े। अभी तो आप सभी को पता ही है कि रूस ने भारत को साफ मना कर दिया है कि दो साल तक भारत के लिए एस फोर हंड्रेड की जो डिलीवरी है वह रशियन भारत को नहीं देगा। इस एस फोर हंड्रेड का रूस से भारत के लिए नहीं मिलना सबसे बड़ी टेंशन है और यह भारत के लिए बैड न्यूज मानी जा सकती है, क्योंकि एस फोर हंड्रेड तो हमारे पास है ही, परंतु भारत को दो और एस फोर हंड्रेड चाहिए। यदि भारत के लिए यह मिल जाए तो भारत की सीमाओं की सुरक्षा दुश्मन देशों से पूर्ण हो सकती है। परंतु इसी बीच भारतीय वैज्ञानिक की मेहनत भी धीरे धीरे करके रंग लाने लगी है और भारत खुद का एस फोर हंड्रेड बनाकर तैयार करने के चरण में पहुंच चुका है। दरअसल अभी खबर निकल के सामने आई है कि भारत का जो long range surface to air missile system है उसने अपने डिजाइन की प्रक्रिया को कंप्लीट कर लिया है। इसलिए आप सभी को बता दूं कि डी आर डी ओ ने हमारे लॉन्ग रेंज के surface to air missile system की डिजाइन प्रक्रिया को कंप्लीट कर दिया है और जल्द ही आने वाले दो हज़ार पच्चीस से छब्बीस तक के समय में इसके परीक्षण भी आप सभी को देखने को मिल जाएगा। खबरों के मुताबिक माने तो डी आर डी ओ इसकी दो मिसाइल को बना रहा है, जिसमें से एक की रेंज या तो डेढ़ सौ से ढाई सौ किलोमीटर तक होगी और दूसरे रेंज का बात करें तो तीन सौ पचास किलोमीटर तक जा सकता है, जिससे भारत का यह जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वह लगभग एस फोर हंड्रेड के बराबर ही मार कर पाएगा। अब ऐसे में दो एयर डिफेंस सिस्टम को भारतीय वायुसेना को प्राप्त करने के लिए दो सौ दो आठ में दिया गया है, जिसका काम बहुत जोरों से होगा, जिससे एयर डिफेंस सिस्टम रसिया के इस एस फोर हंड्रेड के मिलने तक ही भारतीय वायुसेना या फिर भारतीय थल सेना को मिल जाएगा। और इसके लिए भारत का डी आर डी ओ तेजी से काम भी कर रहा है। जैसे कुछ दिन पहले जर्मनी ने भारत को अपने इंजन देने से मना कर दिया था, उसी प्रकार अब रूस भी भारत के साथ कर रहा है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं। मिलते हैं किसी ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो।